दोस्तों, अगर किसी को शिक्षक बनना है तो सबसे पहले उसको ग्रेजुएशन करना पड़ता है, उसके बाद ही वो B.Ed कर पाता है और इसके बाद ही वो सरकारी शिक्षक बन पाता है। लेकिन अब NCTE ने एक ऐसा कोर्स लॉन्च किया है जिसके अंतर्गत आप बारहवीं पास होने के बाद सीधे ITEP B.Ed course करके आप सरकारी शिक्षक बन सकते हैं, ठीक है। और इसमें पायलट मोड के अंतर्गत अभी एडमिशन प्रक्रिया प्रारंभ है, बाकी रेगुलर जो एडमिशन्स होंगे वो अगले सत्र से प्रारंभ होंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि ITEP B.Ed course क्या होता है, इसकी admission process क्या रहेगी, इस कोर्स के करने के फ़ायदे क्या हैं और भविष्य में कहां-कहां पर इसका आपको लाभ मिल सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ministry of education government of India की तरफ से ऑफिशियल ये पोस्टर लॉन्च किया गया है ITEP। इसका मतलब है इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम, ठीक है। ये चार साल का आपका एक प्रोग्राम होगा, कोर्स होगा, जो कि बारहवीं के बाद अभ्यर्थी कर सकते हैं, ठीक है। और इसका फ़ायदा दोस्तों ये होगा कि अगर अभी तक क्या होता है, अगर आप B.Ed करना चाहें तो पहले आपको ग्रेजुएशन करना पड़ता है, उसके बाद आप B.Ed करेंगे। इस तरीके से पूरा पाँच साल का समय आपका लगता है। लेकिन ये अगर कोर्स करेंगे तो मान्यता आपकी उसी कोर्स के बराबर रहेगी, लेकिन ये कोर्स आपका चार साल में कंप्लीट हो जाएगा। और इस कोर्स को करने के बाद आप ग्रेजुएशन भी कर पाएंगे, मतलब इसी में शामिल होगा, ग्रेजुएशन भी आपका हो जाएगा और साथ में B.Ed कोर्स भी हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए एक मई दो हज़ार बाईस को सारी डिटेल्स विज्ञापन जारी कर दिया गया है। इसी वीडियो के माध्यम से मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा क्या इसका admission process होगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं भारत का राजपत्र यानी गैजेट ऑफ इंडिया, जो कि आपका बाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को प्रकाशित हुआ है हुआ है, ठीक है। और इस गजट के माध्यम से सारी चीज़ें डिटेल्ड रूप से यहाँ पर बताई गई हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसके बारे में लिखा है कि NCTE क्या है, कैसे काम करता है, ये कोर्स क्या है, इसके बारे में सारी चीज़ें। तो यहाँ से अब आप लोग देख पा रहे होंगे कि चार वर्षीय एकीकृत अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम, इसके मानक और मापदंड क्या होंगे। दोस्तों आपको बता दें, राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के अंतर्गत इस कोर्स को प्रस्तावित किया गया था और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार इसको अब लागू किया जा रहा है। इसमें जो एडमिशन होंगे आपके पब्लिक के लिए वो खुलेंगे आपके दो हज़ार तेईस चौबीस सत्र से, यानी अगले सत्र से, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर अभी क्या चल रहा है, तो यहाँ पर अभी पायलट मोड के अंतर्गत इसको टेस्ट किया जा रहा है। जो विभिन्न संस्थान हैं, यूनिवर्सिटी हैं, कॉलेज हैं, ठीक है, वो इस कोर्स को कराने के लिए ऑनलाइन आवेदन अभी उनसे भरवाए जा रही हैं। और इसके बाद जब कॉलेज निश्चित हो जाएंगे, सेलेक्ट हो जाएंगे, उसके बाद आप लोग उन कॉलेजों के माध्यम से इस कोर्स को कर पाएंगे।
तो ये जो कोर्स होगा, यहाँ पर देख सकते हैं, ये कोर्स होगा आपका चार शैक्षणिक वर्षों का होगा, यानी चार वर्षों का होगा। इसमें कुल मिलाकर के आठ सेमेस्टर आपके शामिल होंगे, ठीक है। और अगर आप इन चार वर्षों में कोर्स को पूरा कर पाने में असमर्थ रहते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखा है कि उस कार्यक्रम में यानी इस कोर्स में जो आपके एडमिशन की डेट होगी उससे अधिकतम छः साल के अंदर इस कोर्स को आपको पूरा करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर इस कोर्स का उद्देश्य क्या है, फीस क्या रहेगी, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है और कौन-कौन अभ्यर्थी यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है कि मूल इकाई के कार्यक्रम में प्रत्येक में पचास छात्र यहाँ पर शामिल होंगे और धीरे-धीरे इसका जो क्षमता होगी वो बढ़ाई जाएगी। इसके अंतर्गत कला वर्ग, विज्ञान वर्ग और वाणिज्य तीनों वर्ग के अभ्यर्थी इसमें शामिल होंगे, ठीक है। और जब आप फॉर्म भरेंगे उस टाइम आपको मेंशन करना होगा कि आप B A B Ed course करेंगे, ठीक है, या B S C B Ed course करेंगे या B com B Ed course करेंगे, ठीक है। इसमें आपको फॉर्म भरने के लिए कम से कम आपके पास प्लस टू परीक्षा क्वालिफाई होना चाहिए, यानी सीनियर सेकेंडरी। साफ शब्दों में बोलें तो ट्वेल्थ परीक्षा अगर आप क्वालिफाई कर चुके हैं तो आप इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए क्या करना पड़ेगा वो समझ लीजिए प्रवेश प्रक्रिया के बारे में। तो यहाँ पर क्या होगा, अगले सत्र से आपको जो है राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी यानी Nta के माध्यम से एक कॉमन टेस्ट करवाया जाएगा, यानी एंट्रेंस एग्जाम करवाया जाएगा, ठीक है। उस एंट्रेंस एग्जाम में आपको पार्टिसिपेट करना होगा, उसमें अच्छा स्कोर लाना होगा और उसी Nta का जो स्कोर होगा, जो परीक्षा होगी, ठीक है, उसी स्कोर के आधार पर आपकी काउंसलिंग होगी और काउंसलिंग में आपको संबंधित कॉलेज मिलेगा, उस कॉलेज में जाकर के आपको एडमिशन लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सीधी सी बात है, एंट्रेंस एग्जाम के आधार पर ही आपका एडमिशन होगा। अब यहाँ पर आपको बता दें कि देखिए लिखा है प्रवेश के समय जो अभ्यर्थी होगा उसको अपने विषय बताने होंगे कि आप बीए B.Ed कोर्स करेंगे कि बीएससी B.Ed कोर्स करेंगे कि बीकॉम B.Ed कोर्स करेंगे। इसके अंतर्गत ITEP प्रोग्राम के अंतर्गत तीनों को इंक्लूड किया गया। जो अभ्यर्थी आर्ट साइड के होंगे वो बीए B.Ed के अंतर्गत जाएंगे, जो अभ्यर्थी साइंस के होंगे वो बीएससी B.Ed कोर्स के अंतर्गत जाएंगे और जो अभ्यर्थी कॉमर्स के होंगे बीकॉम B.Ed कोर्स के अंतर्गत जाएंगे। और इन कोर्सों में अगर कुछ परिवर्तन करना है तो कोर्स प्रारंभ होने के आप एक महीने के अंतर्गत कर सकते हैं। फीस के बारे में बताया गया कि यहाँ पर फीस अभी इसकी निर्धारित नहीं है, लेकिन जो राज्य सरकार के या संबंधित विश्वविद्यालय के नियम होंगे, जो उनका शिक्षण शुल्क होगा वही आपको लगेगा। तो अलग-अलग कॉलेज की फीस अलग-अलग भी हो सकती है, ऑफिशियली रूप से भी फीस के बारे में नहीं बताया गया है।
अब इस कोर्स करने का जो मुख्य उद्देश्य वो ये है कि छात्रों को एकीकृत तरीके से व्यावसायिक ज्ञान और विषय ज्ञान दोनों प्रदान करना है, ठीक है। इसमें आपको व्यावसायिक चीज़ें भी सिखाई जाएंगी और जो विषयगत ज्ञान होगा वो भी सिखाया जाएगा। इस कोर्स को करने के बाद आपको ग्रेजुएशन और B.Ed दोनों के लिए आप एलिजिबल होंगे, दोनों आपके लिए मान्य होंगे। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि Nta के माध्यम से इसमें एडमिशन होंगे, तो Nta के माध्यम से जो एडमिशन होंगे उस टेस्ट का नाम यहाँ पर रखा गया है NCET। जिस तरीके से Nta आप लोग जानते हैं नीट परीक्षा करवाता है, जेई करवाता है, ठीक है, इसी तरीके से आपका ये एक टेस्ट होगा जिसका नाम होगा NCET। NCET के अंतर्गत ही इस कोर्स में एडमिशन्स होंगे। 12वीं के बाद आप इसमें एडमिशन कर पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसमें फ़ायदे नुकसान के बारे में। दोस्तों देखा जाए तो 2030 के बाद सिर्फ यही एक ऐसा कोर्स होगा जिसके बाद अभ्यर्थी शिक्षक बन बन जाएंगे, ठीक है, बन पाएंगे। मिनिमम यानी एक तरीके से एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको शिक्षक बनने के लिए यही रहेगा। अब ये कोर्स आपका प्राइमरी से लेकर के हायर लेवल तक लागू किया जा सकता है, ठीक है, लेकिन वो तो समय के साथ ही पता चलेगा। लेकिन ये बात ज़रूर, अगर आप इस कोर्स को करते हैं तो आपको एक साल की बचत होगी और आने वाले टाइम पर 2030 या उसके बाद आप ही केवल ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो शिक्षक भर्तियों में शामिल हो पाएंगे। अन्य जो कोर्सेस होंगे उनको लेकर के अभी कुछ भी स्पष्टीकरण नहीं दिया गया, लेकिन ये बोला गया है कि यही एक कोर्स ऐसा होगा जिसके थ्रू आप शिक्षक बन पाएंगे, ठीक है। तो इस कोर्स में देखा जाए तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि एक साल इसमें आपकी बचत होगी और 2030 के बाद आप ही एक पर्टिकुलर दावेदार होंगे शिक्षक भर्तियों में शामिल होने के लिए। तो आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अंत में छोटी सी ये क्लिप आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, लिखा है सत्र 2023-24 से 4 वर्षीय इंटीग्रेटेड B.Ed कोर्स आपका चलेगा। पायलट मोड पर अभी जो है विश्वविद्यालयों के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू हुई 1 से 31 मई तक। फिलहाल अभी विश्वविद्यालय कॉलेजों का चयन चल रहा है। छात्रों के लिए ये कोर्स 2023-24 सत्र से खुलेगा। आशा करते वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।